दोस्तों, बिहार विद्यालय parichari एवं सहायक भर्ती के लिए जो भी छात्र इंतजार कर रहे थे, सो फाइनली आप लोग को नोटिस आ गया है कि ऑफिशियल नोटिस कब तक देखने को मिलेगा। दो तीन मंथ पहले पेपर कटिंग के माध्यम से आप लोग देखे होंगे कि उन्नीस हज़ार दो सौ तिरसठ विद्यालय सहायक और परिचारी की सीधी भर्ती होगी, मतलब अंक के आधार पर आप लोग को सिलेक्शन किए जाएंगे। लेकिन इसके लेकर अभी तक कोई भी नोटिस जारी नहीं किया गया था। पहले जो नोटिस जारी किया गया था तो उसमें साफ तौर पे ये मेंशन किया गया था कि कैबिनेट से मंजूरी मिलने के बाद आप लोग से आवेदन लिए जाएंगे। तो सो फाइनली कैबिनेट से मंजूरी मिल चुका है। तो आगे समझ लीजिए कि आप लोग को ऑफिशियल नोटिस कब तक देखने को मिलेगा, किस तरह से सिलेक्शन किए जाएंगे, आवेदन कब से लिए जाएंगे। इसके लेकर काफ़ी छात्र एवं छात्राएं परेशान थे कि कब तक इसका वैकेंसी आ जाएंगे। तो आपको इस वीडियो में सभी जानकारी मिल जाएंगे कि आवेदन कब से लिए जाएंगे। और जो भी छात्र स्कूल परिचारी में आवेदन कर चुके हैं, 200 प्लस पोस्ट रखा गया था उसमें, तो उसके रिजल्ट के लेकर बहुत सारे छात्र परेशान है कि रिजल्ट कब तक देखने को मिलेगा। क्योंकि इससे पहले जो कैबिनेट का बैठक हुआ था तो उसमें बहुत सारे छात्रों का यह भी कमेंट आए थे कि परिचारी का जो वैकेंसी था इसे कैंसिल कर दिया गया था। ऐसा कुछ भी नहीं है, आप लोग को रिजल्ट जो यही जनवरी फर्स्ट वीक तक में देखने को मिलेगा। आगे आप लोग देख लीजिएगा रिजल्ट कब तक देखने को मिलेगा। पहले समझ लीजिए डीएसटी ऑफ बिहार मतलब कार्यालय परिचारी में जो भी छात्र आवेदन कर चुके हैं, इससे पहले 238 पोस्ट के लिए आवेदन ले चुका है। जो भी छात्र कार्यालय परिचारी में फॉर्म भर चुके हैं और आप लोग रिजल्ट के इंतजार कर रहे हैं, तो आप लोग को बता दूं सात जनवरी तक आप लोग को इंतजार करना पड़ेगा। जो भी छात्र अभी कार्यालय परिचारी रिजल्ट के इंतजार कर रहे हैं तो आप लोग को सात जनवरी तक इंतजार करना पड़ेगा। उसके बाद जो है आप लोग को ऑफिशियल रिजल्ट देखने को मिलेगा। इसका लिंक मैं अपने डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करवा देंगे, आप लोग यहाँ से आकर आसानी से चेक कर पाएंगे। यहाँ पे देख लीजिए, अभी सिर्फ आप लोग स्टेटस चेक कर पाएंगे। ऑफिशियल रिजल्ट जो आप लोग को सात जनवरी के बाद देखने को मिलेगा, तो इस लिंक से आप लोग चेक कर पाएंगे। इसका लिंक मैं अपने डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप लोग वहां से आसानी से रिजल्ट को चेक कर पाएंगे। तो इस चैनल पे आप लोग बने रहिए, बहुत जल्द जो इसका रिजल्ट पब्लिश कर दिया जाएगा। लेकिन आप लोग को सात जनवरी तक इंतजार करना पड़ेगा। लेकिन ये भी प्रक्रिया जो रद्द होने वाले थे, लेकिन ये जो बच गया है, अभी एलआरसी डिपार्टमेंट में जो दस हज़ार पदों के लिए आवेदन लिया गया था उसे रद्द कर दी गई है, लेकिन परिचारी का रद्द नहीं किया गया है। लेकिन बहुत सारे छात्रों का कमेंट आए थे कि इसको भी रद्द कर दिया गया, लेकिन ऐसा नहीं है, आप लोग को सात जनवरी तक में रिजल्ट घोषित कर दिया जाएगा। तो चलिए आगे समझ लेते हैं। उन्नीस हज़ार दो सौ तिरसठ पदों के लिए जो भी छात्र इंतजार कर रहे हैं तो आप लोग को ऑफिशियल नोटिस कब तक देखने को मिलेगा इसके बारे में समझ लीजिए। बिहार parichari एवं सहायक भर्ती जिसमें उन्नीस हज़ार दो सौ तिरसठ पदों के लिए आवेदन लिया जाएगा, इसके लेकर जो है फाइनली कैबिनेट से मंजूरी मिल चुका है। आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं, हम स्क्रीनशॉट लगा चुके हैं। इसके लेकर जो है आवेदन करने का जो है कैबिनेट से मंजूरी मिल चुका है। इससे पहले भी आर्टिकल में हम साफ तौर पर बताए होंगे कि ये जो वैकेंसी निकलेगा तो सबसे पहले जो है कैबिनेट से मंजूरी लेना पड़ेगा, उसके बाद जो है कैबिनेट से मंजूरी मिलता है उसके बाद जो है इस पर आवेदन लिया जाएगा। तो यहाँ पर देख सकते हैं, पहले भी हम आर्टिकल के माध्यम से बताए होंगे कि 50% अनुकंपा के आधार पर इसमें आवेदन लिए जाएंगे और 50% स्टूडेंट न्यू वाले अप्लाई करेंगे। अनुकंपा क्या होता है इसके रिगार्डिंग हम पहले ही जानकारी दे चुके हैं। और यहाँ पर देख लीजिए उन्नीस हज़ार दो सौ तिरसठ पदों के लिए आवेदन लिया जाएगा और यहाँ पे मंत्रिपरिषद के स्वीकृति ले ली जाएगी। फिलहाल इस पदों पर अनुकंपा के आधार पर नियुक्ति की जाएगी। तो मतलब पहले भी हम बताए होंगे कि आप लोग को कैबिनेट से जब तक मंजूरी नहीं मिलता है तब तक इस पर कोई भी आवेदन नहीं लिया जाएगा। तो फाइनली जो है कैबिनेट से मंजूरी मिल चुका है। राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग, जिसमें दस हज़ार पदों के लिए जो संविदा आधारित वैकेंसी निकाले गए थे तो उसको जो है कैंसिल करके फिर से जो नया नोटिफिकेशन जारी होंगे इसके लेकर भी, और जो अभी उन्नीस हज़ार दो सौ तिरसठ पदों के लिए आवेदन लिया जाएगा, ये दोनों जो है एक साथ ही वैकेंसी निकाले जाएंगे, ठीक है। तो ये दोनों का विज्ञापन आप लोग को जनवरी लास्ट तक देखने को मिल सकता है, क्योंकि अभी नगर निगम का चुनाव चल रहा है और ये आठ जनवरी तक चुनाव चलेगा, उसके बाद फाइनल रिजल्ट आएंगे तो सेकेंड थर्ड वीक तक जो है ये प्रक्रिया देखने को मिल सकता है। तो अगर आप लोग उन्नीस हज़ार दो सौ तिरसठ पदों के लिए आवेदन के इंतज़ार कर रहे हैं तो आप लोग को फरवरी तक इंतज़ार करना पड़ेगा, क्योंकि अभी चुनाव चल रहा है, उसके बाद ही आप लोग को कोई ऑफिशियल नोटिस देखने को मिलेगा। और राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग में जो दस हज़ार पदों के लिए वैकेंसी रद्द किया गया था, इसके लेकर भी जनवरी में अनुमान लगाया जा रहा है कि बहुत जल्द जो है नोटिफिकेशन आ जाएंगे।
उन्नीस हजार दो सौ अठासी विद्यालय शिक्षा समिति के माध्यम से किया जाएगा। बिहार विद्यालय शिक्षा समिति हर पंचायत में इसमें कुछ संशोधन किए गए हैं। ये पहले नियमावली गठन की गई थी। जैसे इसमें कार्यालय परिचारी हैं, ये बाहरी स्रोत से लिए जाएंगे। जो डेटा एंट्री ऑपरेटर है ये Beltron से लिया जाएगा।
अगर आप लोग उन्नीस हज़ार दो सौ तिरसठ पदों के लिए इंतज़ार कर रहे हैं तो आप लोगों को फरवरी तक इंतज़ार करना पड़ेगा। कैबिनेट से जब भी कोई मंजूरी मिलता है तो विभाग जो है फिर उसे तैयारी करता है किस तरह से वैकेंसी निकालेंगे, शैक्षणिक योग्यता क्वालिफिकेशन क्या सब रखे जाएंगे, इसके रिगार्डिंग जो पहले प्रस्ताव तैयार करते हैं उसके बाद जो वैकेंसी निकालती है। तो कैबिनेट से तो फाइनली मंजूरी मिल चुका है, अब आप लोग को इंतज़ार है कि ऑफिशियल नोटिस कब तक देखने को मिलेगा। इसमें हम पहले ही बताए होंगे कि इसमें अठारह से लेकर के बयालीस वर्ष के छात्र जो है आवेदन कर पाएंगे और बिहार परिचारी में मैट्रिक पास होना चाहिए और सहायक में इंटर पास होना चाहिए और छः मंथ का कंप्यूटर सर्टिफिकेट होना चाहिए और उसमें नॉलेज भी होना चाहिए, कंप्यूटर का नॉलेज भी होना चाहिए। इसमें टाइपिंग भी लिए जाते हैं, हिंदी एवं अंग्रेजी का टाइपिंग भी होता है। तो जो भी छात्र Beltron से इंतजार कर रहे हैं तो आप लोग भी इसमें भाग ले सकते हैं। ये स्कूल परिचारी का भर्ती है, स्कूल में आप लोग को जॉब लगने वाले हैं। जिस तरह से एक डाटा एंट्री ऑपरेटर का काम होता है, ठीक उसी प्रकार आप लोग को सहायक वाले जो होंगे तो सहायक का भी वही काम है, ऑपरेटर का जो काम होता है सेम वही काम आप लोग को कॉलेज स्कूल में करना पड़ेगा, ठीक है।
और बिहार परिचारी का इसमें जो सैलरी रहने वाली है वो पंद्रह हज़ार दो सौ करीब रहेगा और सहायक का सोलह हज़ार पाँच सौ के समथिंग रहेगा। तो इसमें जो छात्र आवेदन करना चाहते हैं तो आप लोग DOCUMENT तैयार करके रख लीजिए। बहुत जल्द जो इसके रिगार्डिंग ऑफिशियल आप लोग को नोटिस देखने को मिलेगा और उसमें सभी पोस्ट के लिए अलग अलग क्वालिफिकेशन रखा जाएगा। यह भर्ती में कोई भी आप लोग को एग्जाम नहीं लिए जाएंगे। अंक के आधार पे आपको मैट्रिक एवं इंटर के मार्कशीट के आधार पे जो आप लोग को सिलेक्शन किया जाएगा। इसमें आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं, इस आर्टिकल को आप लोग पढ़ सकते हैं। मैं डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दे दूंगा, आप वहाँ से भी पढ़ सकते हैं।